तो हम इसकी कर ले पहले की छोटे पॉदे को ट्रेंड करें हाइड एंसेटी पर इसमें क्या गलती होगी यह बैंडिंग कब मार्च में हुई है यह बैंडिंग से क्या होता है यह वाटर स्प्राउट निकल जाते है लेकिन यह ना आपके समर कुरून हो जाने चाहिए पॉदे की जितनी जान थी वह पॉदे ने प्रोज में इसमें आ गया और इसमें जैसे इस पेसिंग है देखो इससे क्या हो जाएगा यहां पर घॉला में क्यों नी करते यह इसे डर्ट वृट त्यार हो जाती है लाज इसमें आपने चीज़ें आप इतना काटेंगे इतना होना चाहिए इसको यहां से काटूंगा तो फिर से प्रॉब्लम हो जाएगी तो गालाज में आपने स्टब कट करो और इसमें क्या चीजे है कि हमार को हाई डेंसेटी इसमें इसमें यह फट जाते बाहर को टहने निकल आते अभी आप इनको सब को स्टब करेंगे ना की बहुत उंचा आँक नहीं दिखनी चाहिए इसमें ताकि यह वाली आँक यहां से फटेगी यह उसको हम सुप्त आंखे बोलता है सुप्त आंखे से टेड़ी आंख निकलेगी इसमें इस तरह से स्टब कट करिए इसको गालाज में खास कर आपने यह दिहान देना कि इसमें विवल कट अवाइड करें इसमें डच कटी इसमें क्यूंकि बहुत अच्छा शाइड इसमें समर्पून भी किया हो गया है नहीं इसको रहने भी देंगे तो यह प्रूटिंग में चली जाएगी जो मोटी बड़ी टहनी है उनको आप स्टब कट कर सकते हैं यह मज़े है इसमें प्रूनिंग बहुत कम आती है यह आप देख रहे हैं यह एक प्रॉब्लम होती है यह इन्होंने बाद में इंप्रूव करें देखो यह नौट का तरीका ही होना चाहिए कोशिश करें कि आप सुटली यूज करें इसको उल्टा नौट वहलते हैं सिर्धी गांट लगाते गांगा उसको उल्टी सट घूमाकर जैसे यह आपको दिखाऊं कि नौट लगाने कैसे में बड़ा अच्छा तरीका यह होना समझ रहे हैं अगर मैं इसको सुल्टी गांट लगांगा यह लगा दूगा तो यह कसने यह पकट देगा जखम करेगा और आपको फिर टेंशन रहेगा कि उतारनी भी है और खासकर आपने शुतली यूज की ना सुतली तो अपने आप ही सट जाती है पर उसमें भी आपने लगानी उल्टी ही गांट यहां पर भी उल्टी ही गांट लगाओ ताकि वो लॉक हो जाए उससे पहलेगी ऐसे नहीं तो ऐसे मर जाता अब इसको में अगर यह बहुत घने होते मालों यहां पर फियक पौदा होता तो मैं इनको ना विग्रस टेहन्यों को थोड़ा-थोड काट देता ताकि ज्याद आना बढ़े जैसे विग्रस टहनी न इनको इनको कर देता लेकिन इसमें यहां पर जगा आया तो ठीक है यह इतना स्पेसिंग ठीक है इतना जा सकता है बात याद है तो देखो आप नॉचिंग कर सकते हैं तो आप इसके नॉचिंग करो तो टॉप करने के विज़ूरत नहीं पड़ेगी और आपके टहने निकल जाएंगे इसमें हो क्या रहा है देखो यह क्यों भाग रहा है उपर इसमें एक अगर साइंटिफिकली में आपको इसमें एक ऑगजिन होता है और इसकी वज़ासे जो जबता हूं सब्सक्त्राइब तो यह क्या है बढ़े गाने बढ़ाता ही रहेगा इसको बढ़़ाना है और इसकी डॉमिनेंस की वज़ा से जो जिब्र祇न है जिब्रिल इन क्या होता है और साइड ब्रांचिज स्प्रमोड कर कर साइड की टेर ब्रांच है अब क्या हो जाएगा यह अगर इसको हम काळ देंगे तो आजिन फिमोब होगा अब क्या होगा जो जिब्र तो जब भी हमने साइड ब्रांचिस करनी है तो उसको टॉप करो अगर हाड प्रून करेंगा फिर से शूटर निकले सिरफ ऑगजिन रिमूव करने का काम करना है सिरफ टिप काटनी है आप थोड़ा से इतना भी काट सकते हैं इस पर वही है जो यह अंख है इसमें भी होँता हैं आप की सायव फंट कर रहे हैं न आज कल चल रहा प्रूनिंग के लिए क्या करते हैं जैसे उसको आख पे लगाएंग वहां पर बढ़ा वैसे तैनी बार और जो ऑग्जिन के इफेक्ट होता है उससे क्या होता है या खड़ी तैनी मिकल जाएगी जिब्रेलिन का इफेक्ट ऐसा होता है कि वह वाइड एंग्स इंगल टेहने प्रूनिंग का राइट तैम क्या जैसे शड़े पांच हजार पर हम यहां पर है तो इसको प्रूनिंग अगर आप अर्ली करते हैं तो आप ग्रोथ को रोख सकते हैं इतना आप लेट जाएंगे जैसे मान लो यह वाला पौदा है इसको प्रून होना चाहिए फैब्री में अगरा प्रून करों इसमें जब आपको सिल्वर टिप स्टेज दिखी लिए मतलब ही बड़ स्वेलिंग स्टेज हो रहे हैं तो आपका अब हमारे अगर मैं 6000 की बात करूं तो वहां पर मिड मार्च में 15 मार्च में सिल्वर टिप स्टेज आता है तो सब्स्राइब्र प्रूनिंग हो जाना जाए ताकि आपका सैफ अब जिस पौदे को आपने ग्रोथ में ले जाना है उसमें उतनी लेट प्रूनिंग करें जिसको पौदे को आपने रोकन है ना इसमें जल जल दी को यह है कंसर नहीं जैसे बड़े कट में जो रिकवरी गां तो यह बताते है कि यहां पर टिशू है वो डैमेज हो गया इसमें रिकवरी उतनी खास नहीं होगी बनिस्वत उसके पर हमार को यहां पर जैसे बरफ का टेंशन होता है कि बरफ गिर जाए तो तो फोड़े से सेफर साइट में थोड़े से डॉर्मेंसी में कर लेता है डिसम्बर जैन्वरी जन्वरी में कर निकाल लेकर दो कि अगर आपने रोकना है तो आप रिंग कट कर दो तो आप और रूह जाता है कभी आपने बाहर को बढ़ाना है जब आपने रोकना है उसको वीक पर डाल दो आप उसको आपने टॉप नहीं करना है तो आपका फैदर का लेंथ क्या होना चाहिए डेड़ फिट उदर से पौदे का फैदर आया या डेड़ हो गया आपका आप डेड़ फिट से उपर जाना है नहीं है तो यह हमारा अगर आप बहुत क्लोस पैसिंग तो सेंट्र एक्सिस पर आप बेर करवा सकतें लेकिन इतना स्पेसिंग है मालो तीन फूट है चार फूट है आप तो आप तो आप तो आपका क्या है सबसे पहला बड़ा बड़ आप तो आप जल्दी अचीव कर लोगा जो आपने अचीव करना है मैं आपको पहले बोला तीन से चार साल में आपका हाइट अचीव होना चाहिए अब हाइट कितनी है यह यह वी कन्फूज़न है हाइट कितनी लेजाए पहलेगी यह डिपेंट करेगा आपकी स्पेसिंग मालोग आपके पहले सब्सक्राइब किस्पेसिंगे आपने एक बग्विच्छा है जो नौर्ठ फेसिंग करतें अब वैस्ट प्रेसिंगे आपका अल्हौंग तो टैरेन लेट हो जाएगा आप व देंगे ना फंट्रा हाइड एंसेटी जाएंगे तब भी आप दिश्टे में रॉक पर दूप आई आप सोपेर ना करें यूरोप में वैसे भी कम रूप आती है उनकी स्पेसिंग जाधा भी हो सकती हम कम स्पेसिंग बे भी कामकर से तक युद्य हां पर दूप बहुत है अमार्मी में.